सोलह वर्षीय किशोरी साठ हजार रुपए नकदी और गहने लेकर प्रेमी संग फरार। एसपी ऑफिस पहुंचे स्वजनों ने पड़ोसन पंचायत सेक्रेटरी समेत चार लोगों पर लगाया लड़की को भगाने में सहयोग का आरोप। shivpuri जिले के मगरौनी पुलिस चौकी क्षेत्र से छह दिन पूर्व अपहृत हुई एक 16 वर्षीय नाबालिग लड़की के परिजन आज एसपी ऑफिस पहुंचे, जहां उन्होंने आवेदन देकर गांव की एक महिला ग्राम पंचायत के सचिव समेत चार लोगों पर नाबालिग को एक युवक के साथ भागने का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई है। एसपी ऑफिस में शिकायत करने आए परिजनों ने बताया कि 27 दिसंबर को उनकी बेटी घर में खाना खाकर सो रही थी। रात में तीन बजे नींद खुली तो उनकी नाबालिग बेटी घर से गायब थी। परिजनों ने बताया कि नंदकिशोर अपने साथ घर में रखे साठ हजार रुपए नगदी, सोने चांदी के गहने भी साथ ले गई। परिजन का आरोप है कि हमारे गांव में निवास करने वाली महिला सोमवती जाटव पत्नी लक्ष्मण जाटव द्वारा पुत्री को अपने घर पर बुलाती थी और फोन पर दुबई गांव के अपने भतीजे भोलू से बात करवाती थी, जिसके चलते उसका भतीजा भोलू जाटव उनकी नाबालिग लड़की को बहला फुसला कर अपने साथ भगा कर ले गया। परिजनों का आरोप है कि उनकी नाबालिग बेटी को भगाने में गांव के ही भोलू जाटव और सचिव नरेश जाटव, महिला सोमवती और भोलू के दोस्त नरेंद्र जाटव का हाथ है। परिजन ने एसपी ऑफिस में आवेदन देकर न्यायिक नाबालिग की तलाश की गुहार लगाई है।
आईएसपी ऑफिस आए हो आप क्या समस्या लेके आए हो?
हमसे लगे के आए कि दोजी की लड़की बड़ी लड़की माँ देवी के जा मतलब हमारी लड़की को ले इनका इनका हाथ है हमारी लड़की अब इन, इनकी कर रही है लड़की।
कौन ले गया आपकी लड़की को?
आप हमारी लड़की को ले गया बोलू जाटव दुबई के रहने वाला।
कहाँ का है वो? अच्छा तो उससे कैसे संपर्क हुआ उसका आपकी लड़की का?
है? आपकी लड़की का हमारी लड़की मतलब जो है जे फूफा के जहरे तो है।
अच्छा तो कब लेके चला गया?
हाँ। ये सत्ताईस तारीख में।
अच्छा आपने थाने में रिपोर्ट नहीं की इसकी?
रिपोर्ट करी थी हमने साहब रिपोर्ट में कुछ हमारी सुनवाई नहीं करी।
तो अभी यहाँ आए हो क्या आश्वासन दिया है आपको?
हमने यहाँ आए हैं तो आज हमें एसपी साहब नहीं मिले हम कल भी कल की बताइए कि हम कल मतलब मिल जाएंगे तो हम अपनी वो कर देंगे जमा।